Unit number 2 atomic structure, and today's topic is simply Bohr's model of atom. Before starting this topic we will discuss about some important terms related to Bohr models. Let us start. Now we are discussing about differentiation between orbit and orbitals. So what is orbit? Orbit को बच्चों हिंदी में हम बोलते हैं कक्ष, और ऑर्बिटल क्या होता है भाई? कक्षक। ठीक है, अभी समझा जाएगा आपको टोटली दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं। अगर एग्जाम ऑफ के व्यू से हम देखें तो ये डिफरेंसेस जनरली पूछे जाते हैं बच्चों। Let us start with first difference. It is circular path around the nucleus. जैसे बच्चों मेरे पास ये न्यूक्लियस है, इसके चारों तरफ जो सर्कुलर पाथ होता है, एक गोलाकार एक मार्ग होता है, उसको क्या बोलते हैं हम? ऑर्बिट बोलते हैं। जैसे आपने पढ़ा था ना, इस ऑर्बिट के अंदर शेल होते हैं, K shell, L shell, M shell, आप पढ़ते थे टू, फर्स्ट में टू, फिर एट, फिर एट, फिर एटीन, एटीन, थर्टी टू, इस तरह से। यहाँ पे क्या है मेरे पास ऑर्बिटल क्या होता है बच्चों? ऑर्बिटल जैसे मैं ये बताता था, फर्स्ट एक बॉक्स है मेरे पास, इस बॉक्स में दो electron हैं, एक अप स्पिन का है बच्चों, एक लो स्पिन का है। ये मान लो मेरा एस ऑर्बिटल है, एस सब सेल है, मान लो इस सब सेल के अंदर है। तो ये एक्चुअली क्या होता है, it is three dimensional path around the nucleus. Nucleus के चारों तरफ है ना, एक्चुअली मैं बना तो सकता नहीं इसके अंदर, इसको थ्री डायमेंशनल पाथ होता है बच्चों। ये ये क्या होता है, एक तरह का थ्री डायमेंशनल पाथ जहाँ पे इलेक्ट्रॉनों के मिलने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है। ठीक है, चलिए आगे चलिए। It represent the planar motion of electron. ये टू डायमेंशनल है तो electron की प्लेनर मोशन को बताएगा, एक प्लेन में मूवमेंट करेगा electron हमारा, जबकि इसमें क्या है, electron थ्री डायमेंशनल मोशन में मूव करेगा भाई। क्लियर है ना इस चीज़ का भी कंसेप्ट आपको। All the orbitals are circular. जितने भी ऑर्बिटल आप पढ़ते हो सारे क्या होंगे, सर्कुलर होंगे, गोलाकार होंगे। ठीक है, ऑर्बिट्स की बात है ये, जितने भी ऑर्बिट्स हैं सारे क्या होंगे, सर्कुलर। लेकिन ऑर्बिटल की शेप क्या है बच्चों, डिफरेंट डिफरेंट होती है। ठीक है, एक एस ऑर्बिटल हमारा सफेरिकल होता है, बाकी पी ऑर्बिटल को देखोगे तो बच्चों ये डम्बल शेप होता है, डम्बेल शेप। कैसी शेप होती है इसकी, डम्बेल शेप। आप एफ ऑर्बिटल, इसको डी ऑर्बिटल को देखोगे तो बच्चों ये क्या होता है अपना डबल डम्बल शेप। और फिर एफ ऑर्बिटल भी हमारा क्या है, इसी तरह से ट्रिपल डम्बल, क्वार्टर डम्बल चलते रहते हैं हमारे इसकी शेप के अंदर। चलिए आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट डिफरेंस का पॉइंट हमारा। These are non directional in nature. ये कोई डायरेक्शनल शो नहीं करते एक्स वाई जेड की। यहाँ पे क्या है, नॉन डायरेक्शनल है बच्चों ये, जबकि यहाँ पे एस ऑर्बिटल क्या है, नॉन डायरेक्शनल है, बाकी जितने भी सारे ऑर्बिटल वो डायरेक्शनल होते हैं। इसका मीनिंग क्या है भाई, इसका मीनिंग ये है, अगर मैं बात करूँ ये इस डम्बल शेप की, इस डम्बल में क्या अगर electron होगा तो इस तरह से होगा, इस तरह से होगा। मतलब अगर मैं मान लो मेरे पास सपोज करो बच्चों डी एक्स वाई है, तो मान लो मैंने इसको बना दिया डी एक्स वाई को, ये देखो अब इसकी क्या होगी, ये एक्स एक्सिस मान लिया हमने, ये वाई एक्सिस मान लिया, ठीक है। तो मान लो हम इसको डिस्कस करें, D X square minus Y square बोल लें इसको, D X square minus Y square. तो ये इसकी डायरेक्शन बताता है, यहाँ यहाँ देखोगे तो X direction, Y direction, Z direction, ठीक है। जबकि यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता, यहाँ पे न्यूक्लियस के चारों तरफ जो स्पेस हमारा ये है, एरिया है, ये ही मेरा ऑर्बिट ऑर्बिट से होता है, इसमें कोई डायरेक्शन का पता नहीं चलता। जबकि ये हमारा क्या है, एस को छोड़ के बाकी सारे डायरेक्शनल करेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं। नंबर ऑफ electron, अगर आप किसी भी ऑर्बिट ऑर्बिट्स के अंदर, अगर आप किसी भी, यहाँ सॉरी ये रॉन्ग लिखा गया भाई, यहाँ ऑर्बिट्स आएगा बच्चों, ठीक कर लेना इसको भी। यहाँ क्या आएगा, ऑर्बिट्स, ऑर्बिटल्स लिखा गया है यहाँ पे। तो number of electrons in any orbits are in accordance with two N square rule. अगर आप किसी भी और किसी भी ऑर्बिट के अंदर electron निकालना चाहते हैं तो फार्मूला लगाओगे टू एन स्क्वायर। एन की वैल्यू अगर मान लो मैं फर्स्ट ऑर्बिट्स के अंदर N is equal to one है मेरा, तो फर्स्ट ऑर्बिट में कितने electron होंगे मैं चेक करता हूँ, तो टू इंटू वन का स्क्वायर वन ही होगा, तो, तो फर्स्ट में टू हो गई। अगर मैं सेकंड में चेक करूँ बच्चों, तो सेकंड में चेक करने के लिए मैं क्या करूँगा, टू इंटू टू का स्क्वायर कर दूंगा, तो फोर इंटू यानी एट हो गई। इस तरह से आप कंटिन्यूसली निकाल सकते हो वैल्यूज़ को। An orbital of an atom can have, अब आप ये तो जानते हो किसी भी ऑर्बिटल के अंदर मैक्सिमम दो electron हो सकते हैं और वो भी अपोजिट स्पिन के, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हमारा एक कुछ क्वेश्चन हमने पुट किए यहाँ पे। What are the number of orbit orbitals in S P D F subshell. बता रखा है बच्चों मैंने आपको इसके बारे में। एस सब सेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं, वन ऑर्बिटल, और इसमें मैक्सिमम electron टू हो सकते हैं। पी सब सेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं बच्चों, थ्री ऑर्बिटल, और थ्री ऑर्बिटल में मैक्सिमम वन ऑर्बिटल में कितने electron हो सकते हैं, टू अपोजिट स्पिन के, तो यहाँ मैक्सिमम सिक्स electron लाई कर सकते हैं बच्चों। डी सब सेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं, डी सब सेल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पांच ऑर्बिटल होते हैं भाई, और each orbital contain two electrons, so there are total number of electrons are ten. Further next we are discussing in F subshell, there are seven orbitals in F subshell. So if you want to calculate the number of electrons in seven orbital, 1 2 3 4 5 6 7, then number of electrons maximum may be 14, because each each orbital contains या consist two electrons. चलिए एक छोटा सा रूल और बता देता हूँ आपको मैं, ये ये आपको पहले बता चुका हूँ, वैसे मैं कहाँ बता चुका हूँ, एक वीडियो देखोगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं, how to do electronic configuration, वहाँ पे आप सर्च मारो इसको तो वहाँ पे आपको मिलेगा। आबाउ प्रिंसिपल से भी मैंने आपको समझाया था, एक रूल था, वहाँ पे मैं याद दिला देता हूँ, वन एस ऐसे लिखा था मैंने, टू एस टू पी ऐसे गोला करके बताया गया था आपको, और फिर three S three P three D और फिर एरो हमने लगाई थी इस तरह से, वो रूल था जो। तो बताओ क्या होगा, आबो प्रिंसिपल होता क्या? वैसे वहाँ डेफिनेशन इसकी नहीं बताई गई थी, इस क्वेश्चन में आई हुई है definition. According to Aufbau principle in the ground state of an atom, atom की जो ग्राउंड स्टेट होती है, ग्राउंड स्टेट का मतलब वो आयनिक स्टेट में नहीं होना चाहिए भाई। जैसे सोडियम मेरे पास है, ये सोडियम की ग्राउंड स्टेट है, जबकि ये सोडियम की ग्राउंड स्टेट नहीं है, ये सोडियम की एक्साइटेड स्टेट है, because इसने एक electron यहाँ डोनेट कर दिया है। समझ गए ना क्या होती है ग्राउंड स्टेट, क्या होती है एक्साइटेड स्टेट। जब atom को कुछ एनर्जी दे दी जाती है तो वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, और ज़्यादा एनर्जी दे देंगे बच्चों तो क्या होगा, और सेकेंड एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, और ज़्यादा एनर्जी दे देंगे तो थर्ड में भी जा सकता है, वो डिपेंड करता है ना उसके ऊपर। तो according to Aufbau principle in the ground state of an atom if electron are added, जब electron बढ़ते हैं यानी एक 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 करके electron बढ़ते हैं वेरियस ऑर्बिटल्स के अंदर, इन यानी order of increasing value of energy starting from the orbital of lower energy, यानी ऐसा रूल जिसके अंदर क्या है ऑर्बिटल्स को या ऑर्बिट्स को क्या है उनकी बढ़ती एनर्जी के आधार पर रखा गया है, one S two S two P, increasing order of energy है भाई, उसको ही हम क्या बोलते हैं Aufbau principle. The order of filling of electrons orbital orbitals with electron given S, ये मैंने आपको बता रखा पहले भी, दोबारा बताने की पूरा बता रखा है, अब इसकी ट्रिक भी बता रखी है। One S two S two P, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है बच्चों इनका बढ़ते क्रम में एनर्जी के आधार पर। It I had explain it my previous video lecture how to do electronic configuration by simple trick, नाम से मिलेगा आपको J S Sharma chemistry channel पर। तो आप वहाँ पे आपको मैंने इसकी ट्रिक भी बताई थी भाई, school school public school public school Delhi public school और दिल्ली पब्लिक स्कूल, और फेल हो गए तो फिर दिल्ली पब्लिक स्कूल, फिर दिल्ली पब्लिक स्कूल। ये एक रूल था भाई, इसके अकॉर्डिंग हम इसको कर सकते हैं। Now let us start with next question, that is what do you mean by term degenerate orbital. देखो बच्चों कई बार आ जाता है एग्जाम में, डिजनरेट ऑर्बिटल क्या होता है, ऐसे ऑर्बिटल्स किसी भी सब सेम सब सेल के जिनकी एनर्जी क्या हो इक्वल हो। क्या बोला मैं, एस किसी भी ऐसे ऑर्बिटल किसी सब सेल के सेम सब सेल के जिनकी एनर्जी सेम हो। जैसे मैं बात करूं पी ऑर्बिट पी पी सब सेल की बात करूंगा अभी, पी सब सेल में क्या है वन टू थ्री, थ्री ऑर्बिटल है इनकी। इस ऑर्बिटल का नाम होता है बच्चों टू पी एक्स, इसका टू पी वाई और इसका टू पी जेड, ठीक है। तो देखो क्या बोला गया यहाँ पे, ऐसे ऑर्बिटल्स जो सेम सब सेल के हैं, पी सब सेल के हैं तीनों के तीनों, और इनकी एनर्जी क्या है नियरली सेम ही तो होगी, two P X Y, two P X की वैल्यू, टू पी वाई की वैल्यू, टू पी जेड की वैल्यू सेम ही होगी। एक एग्जांपल और देख लें आप इसमें, जैसे मैं डी सब सेल की बात करूँ, डी सब सेल मेरा ये है one two three four five. अब इसका नाम क्या है बच्चों, डी एक्स वाई, इसका नाम क्या दूसरे वाले का डी वाई जेड, थर्ड वाले का नाम है डी जेड एक्स, फिर इसका नाम है D X square minus Y square, और लास्ट वाले का नाम है बच्चों डी जेड स्क्वायर। तो ये क्या है, ये भी तो सेम है, सेम सबसेल के पांच ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी क्या है, नियरली इक्वल है, तो उसी को बोलते हो आप डिजनरेट ऑर्बिटल्स। क्लियर है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कंसेप्ट आपको। चलिए define atomic orbital. Atomic orbital को डिफाइन करो बच्चों, क्या होता है। फिर हम ये जो आज का मेन टॉपिक है अपना, वेरी इंपॉर्टेंट, ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, फिजिक्स में और chemistry दोनों में ही यूजफुल है बहुत ज़्यादा, Bohr model of atom. तो चलिए एटॉमिक ऑर्बिटल को डिफाइन करते हैं। It is the three dimensional space, यानी थ्री डायमेंशनल एक स्पेस है अराउंड द न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के चारों ओर जहाँ पर electron के मिलने की संभावना क्या है 90 से 95%, इसको बोलते हैं मैक्सिमम। यानी एक न्यूक्लियस नाभिक के चारों तरफ का वो थ्री विमाओं वाला क्षेत्र जहाँ पर electron के मिलने की जो प्रायिकता है वो क्या है बच्चों, मैक्सिमम है। ज़्यादा से ज़्यादा electron यहाँ पे मिलने के चांस ज़्यादा होते हैं, उसी स्पेस को बोल दिया गया है एटॉमिक ऑर्बिटल। एटम का है तो एटॉमिक ऑर्बिटल, मॉलिक्यूलर का तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो जाएगा भाई, ठीक है। तो अगला टॉपिक हमारा स्टार्ट होता है अब Bohr's model of atom. जब बच्चों रदरफोर्ड का मॉडल फेल हो गया था, रदरफोर्ड का मॉडल क्यों फेल हुआ था कोई बताएगा आप में से? Failure of Rutherford model. Rutherford model atom की ज़्यादातर स्टेबिलिटी नहीं बता पाया था। उसमें क्या था, हमने ये डिस्कस किया था लास्ट टाइम पे कि अगर एटम लगातार एनर्जी लूज करता रहता है, electron लगातार रिवॉल्व करेगा न्यूक्लियस के चारों तरफ, तो उसकी एनर्जी क्या है, कंटिन्यूसली वो एनर्जी क्या है, एमिट करता रहेगा और अल्टीमेटली वो न्यूक्लियस में आके फॉल कर जाएगा, जिससे हमारा एटम अनस्टेबल घोषित हो गया था। और वहाँ पे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में भी कुछ भी बताया नहीं गया था। तो ये पेस्ट उसके क्या थे, फेलर थे वही फेलर के अंदर उन्होंने ये चीज़ें नहीं बताई थी आपको। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं हम ये चीज़ें, आराम से समझोगे आप बिल्कुल। देखिए फर्स्ट पोस्टुलेट में बताता हूँ आपको इसका, व्हाट इज़ फर्स्ट पोस्टुलेट, देख लीजिएगा। यहाँ पे क्या है, atom has a centre that is called nucleus. ये बात तो वहाँ पे रदरफोर्ड ने भी बता दी थी आपको, ठीक है। नो, कोई अलग डिफरेंस पॉइंट नहीं है यहाँ पे, डिफरेंशिएशन नहीं है किसी पॉइंट का। Electron revolve only in fixed circular orbit orbits. इन्होंने क्या बताया कि electron है जो केवल उन्हीं ऑर्बिट उस क्या है कि फिक्स ऑर्बिट्स में, यानी फिक्स ऑर्बिट में घूमता रहता है, जिसकी एनर्जी भी फिक्स है और velocity भी फिक्स है। ये बात वहाँ पे पता नहीं लगी थी, ये नई बात हमें पता लगी। क्या बोला कि electron केवल फिक्स सर्कुलर ऑर्बिट्स में ही घूमता है, ठीक है।
और फिक्स एनर्जी के साथ, फिक्स velocity के साथ वो घूमता है, फिक्स वैल्यू होती है सब कुछ, ठीक है। सेकंड पॉइंट में नया पॉइंट जानने को मिला। थर्ड पॉइंट क्वांटाइजेशन कंडीशन, मतलब electron revolve only those circular orbits for which angular momentum होता है बच्चों L is integral multiple of h by two pi. इन्होंने क्या बताया, ऊपर वाले पॉइंट में बता दिया फिक्स एनर्जी और फिक्स velocity से वो सर्कुलर ऑर्बिट्स में फिक्स वैल्यू में घूमता रहता है। तो उन्होंने बताया कौन सी फिक्स वैल्यू है भाई वो, कि electron revolve only in those circular orbits, कि उन सर्कुलर ऑर्बिट में घूमेगा जहां पर एंगुलर मोमेंटम है जो उसका वो किसके इक्वल है, L is equal to integral multiple, मतलब N number of h by two pi. ये एक फिक्स वैल्यू थी बच्चों। यहाँ पे एन मेरा क्या है, इंटीग्रल है, और एन का मतलब यहाँ पे सेल ही है बच्चों, नंबर ऑफ सेल्स। एन का मतलब क्या है, नंबर ऑफ सेल्स, ठीक है। तो चलिए अगर मैं बात करूँ n is equal to first की, तो उन्होंने बताया था अगर एन मेरा इंटीग्रल मल्टीपल वन है तो के सेल में जाएगा electron, अगर एन मेरा टू है बच्चों तो एल में जाएगा, एन थ्री है तो एम में जाएगा, और एन फोर है तो एन में जाएगा। तो ये नई बात आपको सीखने को मिली यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे सेकंड सेल के लिए एंगुलर मोमेंटम निकालूँ तो एन की जगह टू आ जाएगा, फर्स्ट सेल के लिए डायरेक्टली हमारा क्या आ जाएगा, one h h by two pi आ जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट पोस्टुलेट देखो भाई, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है कि वाइल रिवॉल्विंग, जब घूम रहा है, the electrostatic force between electron and nucleus provides centripetal force. ये देखो यहाँ पे बच्चों क्या है, ये electron है और ये न्यूक्लियस है भाई बीच वाला, ठीक है। मान लो electron हमारा क्या है, यहाँ पे रिवॉल्व कर रहा है, तो इस इन्होंने बताया कि जो इस electron के फोर्स, यानी इसमें क्या है, एक तो फोर्स ऑफ electron है बच्चों जो अप्लाई हो रहा है, और एक फोर्स ऑफ न्यूक्लियस है। सिंपल सी बात आपको दिख रहा होगा। यानी इन्होंने ये बताया है कि जब रिवॉल्व करता ना electron, तो electron और न्यूक्लियस के बीच में क्या है, एक फोर्स प्रोड्यूस होता है। उस फोर्स को अब देखो दोनों चार्ज हैं बच्चों, यहाँ पे ये electron भी नेगेटिव चार्ज है और ये पॉजिटिव चार्ज है। तो ऐसे फोर्स जो नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में होते हैं उनको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो उन्होंने बताया कि ऐसे करने से क्या है, electron और न्यूक्लियस के बीच में एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जनरेट हो जाता है, और उस फोर्स का नाम है एफसी। क्या नाम है बच्चों, FC. FC means electro centripetal force. क्या नाम है इसका, सेंट्रीपिटल फोर्स। समझो क्या चीज़ होती है। अब यहाँ पे मैंने लिख रखा देखो इसके अंदर ये अगर मेरा ये electron है और सेंट्रीपिटल फोर्स समझा रहा हूँ मैं क्या आपको, एम मास वाला है और वी इसकी velocity है, ठीक है, और इन दोनों के बीच की दूरी क्या है, electron और न्यूक्लियस के बीच की दूरी बच्चों आर है। तो एफ सी फोर्स लगेगा सेंटर की तरफ, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो यहाँ पे मैं क्या बोलूँगा, जो एफ ई है वो एफ सी के इक्वल है, ठीक है, एफ ई क्या है, एफ सी के इक्वल है। और आप जानते हो M V R is equal to क्या हो जाएगा, इसकी सरकमफ्रेंस की बात, इसकी बात करोगे तो आप एंगुलर मोमेंटम की M V R, angular momentum जानते हो ना, M V R is equal to N H by two pi. मान लो ये फर्स्ट इक्वेशन है मेरी। यहाँ पे आप जानते हो H is Planck's constant and its value is six point six two into ten to power minus thirty four joule second. Then F E, ये आप याद रखो, अगर दो चार्ज मेरे पास क्यू वन क्यू टू हैं, उनके बीच में सेपरेशन यानी डिस्टेंस उनके बीच की आर से डिनोट करता हूँ मैं, तो फोर्स ऑन electron निकालने का फार्मूला ये आपको याद रखना पड़ेगा। क्या फार्मूला होता है बच्चों फोर्स ऑन electron निकालने का, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. समझ जाओगे ना, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Epsilon naught यहाँ पे क्या होती है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस होती है, जानते हो आप, फिजिक्स में पढ़ा होगा आपने। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरा एफ सी, सेंट्रीपिटल फोर्स का फार्मूला क्या हो जाता है, F C is equal to M V, M V square by R. ये तो आप जानते होंगे दोनों फार्मूले, F, F C is equal to M V square by R. तो हम इसको डिस्कस करते हैं अगले पोस्टुलेट में कंप्लीटली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बताया कि while revolving in particular orbit, जब electron पार्टिकुलर ऑर्बिट में चक्कर लगाएगा तो electron neither gain energy nor lose energy. तो ना तो वो एनर्जी गेन करेगा बच्चों, ना वो एनर्जी लॉस करेगा, ठीक है। यानी energy of an orbit shell is fix, यानी सेल की एनर्जी जो हमारी वो फिक्स होगी। यानी एक्चुअली क्या कहना चाह रहा है कि स्टेशनरी एनर्जी लेवल होंगे भाई, ठीक है। और ये मैंने आपको बता दिया, N is equal to one है तो के सेल में जाएगा, N is equal to two है तो एल सेल में जाएगा, फिक्स वैल्यू है सबकी, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं अब हम इसका पॉइंट। अभी मैंने आपको क्या बताया था इसके अंदर, देखो अगर ई electron मेरा है, ठीक है, देखो ये electron इस न्यूक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, electron पे नेगेटिव चार्ज होगा बच्चों, है ना। इसका जो चार्ज है ना वो क्या है, अब आप जानते हो नंबर ऑफ प्रोटॉन कैसे निकालते हो, जेड से डिनोट करता हूँ मैं नंबर ऑफ electron और प्रोटॉन को, है ना। तो इस न्यूक्लियस पे जो चार्ज होगा वो पॉजिटिव चार्ज तो है ही, है ना, लेकिन इसमें प्रोटॉन भी तो हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो मैं क्या इसके चार्ज को बोल सकता हूँ जेड ई, क्या बोल सकता हूँ जेड ई।
यानी जेड ई का मतलब है इसमें electron भी है, ई से डिनोट कर दिया, और इसके अंदर प्रोटॉन है, जेड से डिनोट कर दिया हमने। तो Z E is the charge on the nuclear charge बोलो बच्चों इसको, बार बार बोलने के बजाय न्यूक्लियर चार्ज हम इसको बोलेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पोस्टुलेट का जो मीनिंग है वो समझाऊँ आपको मैं। F C is equal to F E, F E की वैल्यू मेरे पास आ गई थी, कितनी आई थी भाई एफ ई की value one by four pi epsilon naught, और अगर मैं इसमें रखूँगा तो E Z E by R square, क्या आ जाएगा E Z E by R square, क्योंकि हमारा जो देखो ऊपर की तरफ अगर चले हम इसमें तो ये था ना अपना Q one Q two by R square. तो यहाँ पे चार्ज देखो क्यू वन कौन सा चार्ज है बच्चों, यो क्यू वन मान लिया हमने और यो क्यू टू मान लिया भाई, ठीक है। आर इनके बीच की दूरी है ही, तो एफ ई मेरा क्या हो जाएगा, ध्यान से समझो, one by four pi epsilon naught. देखो इस क्यू वन की जगह पे मैंने रख लिया ई और क्यू टू की जगह पे मैंने लिख, लिख लिया क्या जेड ई, और नीचे सेम है आर स्क्वायर। क्लियर है, किसके इक्वल था बच्चों, एफ सी के, और एफ सी की वैल्यू मेरे पास कितनी आई थी बताओ, सेंट्रीपिटल फोर्स की value M V square by R. यहाँ से आप लिखोगे M V R is equal to, आप जानते हो ना एम वी आर की वैल्यू, यहाँ से अगर मैं लूँ इसको फर्स्ट इक्वेशन से तो M V R is equal to N H by two pi. Now let us put in, अब क्या करना, देखो दो इक्वेशन बन गई बच्चों, कौन कौन सी, एक तो ये equation M V R is equal to N H by two pi, और सेकंड इक्वेशन बन गई मेरी one by four pi epsilon naught Z square by R square is equal to M V square by R. ये दोनों क्या हो गए आपस में इक्वल, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है जो ऊपर मैंने बताया है। अब कैलकुलेशन हमने करनी है, ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, फिर कैलकुलेशन हम करेंगे radius, radius की। सबसे पहले हम radius ऑफ electron निकाल लेंगे। radius ऑफ electron की radius को कैसे निकाला जाए, डायरेक्ट फार्मूला याद करना वैसे तो आपको, लेकिन हम पहले कैलकुलेट करेंगे ताकि हमें उसको बेसिकली समझना आ जाए। अदरवाइज एग्जाम में डायरेक्ट ही फार्मूला आपको याद रखना होता है, बट डीपली बताएंगे आपको स्टार्टिंग में तो क्या है इसके अंदर। चलिए calculation for radius, dividing equation first by second, जो ऊपर वाली फर्स्ट इक्वेशन है इसको सेकंड से डिवाइड कर दो बच्चों। डिवाइड भी करना है और क्या करना है, स्केयर भी करना है दोनों का। ऊपर वाली का स्केयर करो फिर डिवाइड करो, नीचे वाली का स्केयर करो, दोनों को डिवाइड करो। तो डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा ऊपर वाली में बताओ क्या आएगा, N square H square by four pi square is equal to M square V square R square. इसका स्केयर करूँगा तो मैं डिवाइडेड बाई क्या करना है इसकी वैल्यू, तो क्या आ जाएगा बच्चों, डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा आर एन। देखो डिवाइड करके जो भी कट जाए उसको काट लेना आप, समझ लेना। तो R N is equal to N square H square epsilon naught pi M Z D square. ये मेरे पास एक इक्वेशन आई हुई। अब मैं क्या करूँगा, इसमें जो भी कांस्टेंट है ना उसको अलग कर लूँगा।
तो इस R N is equal to जितने भी कांस्टेंट हैं, देखो एच स्क्वायर कांस्टेंट है, एप्सिलॉन नॉट कांस्टेंट है, permittivity of free space, pi constant है, एम कांस्टेंट है, मास ऑफ electron, और ई, ई भी मेरा क्या है, चार्ज भी कांस्टेंट होता है। तो बच गया क्या, एन स्क्वायर बाई जेड बच गया केवल। तो इन सभी की वैल्यू अगर मैं पुट करता हूँ कहीं से, एक्सपेरिमेंट से वैल्यू पुट करेंगे सबकी, तो आपको मिलेगा ये आंसर। ये याद रखना बस, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है बस। तो मिल गया क्या, सभी कांस्टेंट की वैल्यू पुट करने के बाद I will get zero point five three into N square by Z angstrom, क्योंकि radius है ना किसकी, electron की, और ऑंगस्ट्रॉम में होगी। ऑंगस्ट्रॉम में क्यों आएगी, क्योंकि बहुत ही छोटा होता है हमारा electron, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। अब अगर कोई क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो इस तरह से आएगा। अभी देखो कैसे आएगा क्वेश्चन, इस तरह से पुट करेंगे। Find the radius of first, second, third, fourth, fifth shell of hydrogen atom. तो क्या है, R N is equal to first, ये फार्मूला अप्लाई करो, फर्स्ट सेल की निकालनी है तो एन की जगह पर फर्स्ट वन पुट कर दूंगा, वन का स्क्वायर वन ही होगा, यानी ये वैल्यू आ गई मेरी, इतना आंसर आ गया। Are to ये क्या है, radius of second shell, and this radius can be calculated by applying the same formula zero point five three into N square, यानी एन क्या आपकी बारी बच्चों, सेकंड सेल है ना, N square by Z, Z तो एटॉमिक नंबर तो हाइड्रोजन का वन ही होता है, तो सभी में वन आएगा नीचे, तो ये मेरा आ जाएगा टू का स्क्वायर बाई वन, यानी कि फोर आ गया। फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो two point one two angstrom, ठीक है। चलिए ये कैलकुलेशन हमने कर ली। सेकंड कैलकुलेशन है velocity की। velocity को कैसे कैलकुलेट करोगे बच्चों, हमने एक रिलेशन उठा लिया फर्स्ट इक्वेशन जो थी ऊपर, तो इसको क्या लिख लिया, M V R is equal to N H by two pi, M V R is equal to N H by two pi. अब हमारे पास देखो एम वी आर की वैल्यू है ना बच्चों, आर radius मैंने ऊपर निकाल दिया है भाई, और ये radius की वैल्यू यहाँ पुट कर दी, समझ रहे हो ना, ठीक है। M V into N square H square epsilon naught pi divided by pi M Z square. देखो जो कटता है काट दो, तो क्या बचेगा, ये जो हमारे पास is equal to N H by two pi था। देखो सभी वैल्यू समझ में आ रही होंगी आपको। जब मैं इसको काटूंगा तो मेरे पास क्या है, after cutting all the usable terms we will get v is equal to z square by two h epsilon naught n, ये बच गया बच्चों। अब मैं क्या करूंगा, velocity of electron N H shell की velocity electron की निकालनी है, तो V N is equal to Z square by two h pi epsilon naught N, ठीक है। अब मेरे पास क्या आ गया भाई, मैं अगेन क्या करूंगा, इसमें जितने कांस्टेंट हैं सभी को इकट्ठा करूंगा। I will collect all the constant from this formula. I will get V N is equal to E square divided by 2h epsilon naught, these all are the constant, and, uh, after remaining term is z by n. After putting all the values of all constant, we will get simply 2.18 into 10 to power 6 z upon m meter per second, because unit of the velocity is meter per second. Understand? If you want to calculate the speed of electron in first orbit orbits, then hydrogen, uh, for hydrogen Z is equal to 1 atomic number and N is equal to also 1 for first cell.
First orbit. तो V one is equal to two point one eight into ten S to power six metre per second. It is very fast. देखो स्पीड ऑफ electron कितनी है, बहुत फास्ट है ना, बहुत फास्टली चलेगा ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टर्म बच गई एनर्जी की। एनर्जी हम पहले क्या करेंगे, kinetic energy निकालेंगे, फिर potential energy, फिर total energy बच्चों। तो kinetic energy का फार्मूला सभी को पता होगा, half M V square, half M V की वैल्यू आ चुकी है। देखो एक वैल्यू आएगी तो दूसरी वैल्यू उसके साथ पुट करते चलेंगे, बस एक वैल्यू आ जाती है तो दूसरी वैल्यू क्या है बस पुट करते चलो, हम हमारा काम होता चलेगा। तो one by two M Z square, I am putting here the value of V and there is V square, so we will do the square of complete term that is V, and after putting these values we will get, uh, kinetic energy is equal to half mz square E4 e की power 4 divided by 4 h square epsilon naught square n square. Kinetic energy is equal to क्या करोगे अब आप यहाँ पे, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो one by eight into M Z square E four और F H square epsilon naught square N square. Kinetic energy किसकी इक्वल आ गई भाई, देख लें, ये मेरी kinetic energy आ गई इसके इक्वल, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या किया, अगेन जितने भी कांस्टेंट टर्म थी सबको इकट्ठा रख लिया और जो नॉन कांस्टेंट जो वेरिएबल टर्म थी उसको अलग रख लिया। तो यहाँ पे जब सभी की वैल्यूज पुट करेंगे again we will get thirteen point six N Z square divide by N square electron volt. It is the unit of energy. क्या है, किसकी यूनिट है, एनर्जी की, ठीक है ना। तो ये था अपना kinetic energy का भी। जो electron इसके चारों तरफ घूम रहा है वो kinetic energy से घूम रहा है, और इन दोनों के बीच में, दो चार्ज के बीच में जो भी एनर्जी होती है ना बच्चों, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy होती है। दो चार्ज के बीच में जो भी एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy होती है। तो kinetic energy of N H cell का फार्मूला ये आ गया। अब हम डिस्कस करेंगे potential energy. मैंने अभी बताया था अगर जो दो तार चार्ज हमारे पास लिए गए हैं, मान लो एक प्लस है एक माइनस है, दोनों के बीच में सेपरेशन क्या है बच्चों, प्लस माइनस कैसे पता लगे आपको, क्योंकि एक चार्ज तो electron है फर्स्ट वाला, सेकंड चार्ज मेरा क्या है जेड डी न्यूक्लियर चार्ज, तो ये वाला तो नेगेटिव है ना एक तो इनमें से, तो वैल्यू चार्ज की रख के चलोगे आप साथ साथ में, ठीक है। तो potential energy का फार्मूला क्या होगा बच्चों, ये हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy का फार्मूला हो जाएगा। चार्ज के कारण जो दोनों के बीच में आर सेपरेशन है, तो potential energy is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R. क्या आ जाएगा, Q one Q two by R. तो क्या करोगे, माइनस माइनस का साइन लगाते चलेंगे हम, because charge की वैल्यू भी शो करनी होती है potential energy के अंदर। तो minus one by four pi epsilon naught, Q one की वैल्यू ई हो गई बच्चों, क्यू टू की वैल्यू जेड ई हो गई, और नीचे क्या है आर है। We will get minus four minus one by four pi epsilon naught और Z square into pi M Z square, again you will get N square H square epsilon naught. आगे चलोगे तो आपको क्या मिलेगा भाई इसके अंदर, you will get simply अब देखो यहाँ पे जब इसको मैं इस टर्म को क्या करूँगा, मेरे पास ये टर्म आ गई हुई, ये वाली, ठीक है, मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा। और क्या क्यों कर रहा हूँ मैं इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड, ताकि ये इसकी वैल्यू के इक्वल आ जाए, इसकी वैल्यू के इक्वल। तो मैं क्या करूँगा, इसको दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड कर दूंगा ताकि ये वैल्यू हमारी रिलेट में आ जाए किसके, इसके नीचे ना एट आना ज़रूरी होता है ताकि हम इसके साथ उसका रिलेशन फिर बना सकें। तो क्या हो जाएगा, जब दो से डिवाइड दो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगी कुछ ये टर्म, ठीक है। After multiplication we will get this term and finally after collecting all the constant beside this value we will get M E square M E four and minus M E four divided by eight pi square eight epsilon naught square h square into z square by n square into two. Then you can you can say that ये किसकी वैल्यू है बच्चों, kinetic energy की है ना सारी वैल्यू, ये उसी जैसी वैल्यू है सेम। तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, minus two into thirteen point six, इसकी वैल्यू कितनी है थर्टीन पॉइंट सिक्स हमने निकाली थी पीछे, into z square by n square. तो देखो आपको मिल गई है kinetic energy मिल गई, potential energy मिल गई, total energy निकाल लोगे, potential energy plus kinetic energy, potential energy ये आई थी, काइनेटिक ये आई, दोनों को ऐड करा तो क्या आ गया minus thirteen point six into z square by n square electron volt. तो देखिए ज़्यादा कैलकुलेशन हो गई है, हमारा टॉपिक भी फिनिश हो गया है। तो नेक्स्ट सेशन में हम कोई और इम्पोर्टेंट टॉपिक करेंगे। एक ही टॉपिक बच गया बच्चों इस चैप्टर का, और वो टॉपिक हमारा क्या है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, ठीक है। उसमें डिफरेंट टाइप ऑफ सीरीज आएंगी, Lyman series, Balmer series, Paschen series, Pfund series, ठीक है, ब्रैकेट सीरीज, उनको हम डिस्कस करेंगे। जो हाइड्रोजन ATOM फेल हो गया था देने के लिए, उस हाइड्रोजन ATOM का स्पेक्ट्रम हमने नेक्स्ट टॉपिक में करना है। तब तक के लिए आप सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Thank you, bye bye, have a nice day.